Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, अगर जिन स्टूडेंट का mbbs में admission नहीं हो पाता है तो वो ayush course में admission लेकर के साथ साथ नीट की तैयारी करके अगली साल mbbs में admission ले सकते हैं। ऐसे स्टूडेंट जिनकी ड्रॉप ज्यादा हो गए हैं, जैसे चार पाँच छह ड्रॉप हो गए हैं और वो आगे रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, वो सोच रहे हैं कि इस बार हम किसी भी course में admission ले लेते हैं और साथ साथ नीट की तैयारी करके अगली बार अच्छा स्कोर ला करके mbbs में admission ले सकते हैं। तो ऐसा हो सकता है। मैंने इसके पहले भी एग्जाम्पल देखे हैं, पिछले साल भी और इस साल भी काफी सारे इस प्रकार के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने पिछले साल बीएमएस, bhms में admission लिया था और इस बार उनका अच्छा स्कोर है और उनका mbbs में admission हो जाएगा। तो ऐसा कर सकते हैं, जिन स्टूडेंट्स के अटेम्प्ट ज्यादा हो गए वो स्टूडेंट बीएमएस या bhms course करके साथ साथ नीट की तैयारी करके अगले साल mbbs में admission ले सकते हैं। ऐसा संभव है और ऐसा हुआ है स्टूडेंट के साथ में। तो मैं आपको इस वीडियो में Category wise cutoff बताऊंगा कि ayush course यानी कि बीएमएस, आयुर्वेदा, होम्योपैथिक, सीधा, यूनानी, इन कोर्सेज के लिए क्या cutoff रह सकती है, इसके बारे में बात करेंगे। और इसके बाद में BHU और एनआईए जयपुर की क्या cutoff रह सकती है उसके बारे में भी मैं आपको Category wise cutoff बताऊंगा, क्योंकि इन इंस्टीट्यूशन में काफी सारे स्टूडेंट का सपना होता है बीएमएस करने का, तो इसके बारे में भी हम बातचीत करेंगे। तो ayush की जो Counselling होती है वो डबल ए ट्रिपल सी द्वारा करवाई जाती है, Counselling करवाकर admission दिया जाता है। और MCC की तरह इसमें भी चार राउंड होते हैं, first round, second round, mop up round और stray vacancy round. तो ये चार राउंड इस कोर्सेज के लिए भी होते हैं और जो सीधा course है वो तमिलनाडु के कॉलेजों में होता है। अभी इसमें ऑल इंडिया 15% की मैं आपको cutoff बताऊंगा। स्टेट में भी जो admission होता है वो नीट स्कोर पर होता है और 15% all india quota double A triple C द्वारा भी इसमें जो admission किया जाता है, admission लिया जाता है, वो नीट स्कोर पर होता है। अब हम बात करेंगे कि इसमें Category wise cutoff क्या रह सकती है। तो Category wise cutoff बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, चाहे वो mbbs की हो, bds की हो, ayush की हो, वेटनरी की हो, किसी की भी अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इन तीनों कोर्सेज, चारों कोर्सेज के बारे में बुक available है और आप इसको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप डाउनलोड करेंगे हम आपसे संपर्क कर लेंगे। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। all india quota की बुक है जिसमें चॉइस लिस्ट 23 की available है, बॉन्ड डिटेल्स available है, इसमें college wise seat matrix, fees structure, counselling process के बारे में सारी चीजें समझाई गई है।
ऑल इंडिया 15 परसेंट all india quota के लिए AIIMS, JIPMER सभी के बारे में समझाया है। इसके बाद में state quota में भी mbbs, bds के लिए सारी फैसिलिटी है। ayush के लिए भी all india quota, वेटनरी के लिए भी all india quota के लिए अलग से बुक है। ओपन state quota की सारी जानकारी state quota की बुक में available है। तो इस प्रकार से आप ये बुक डाउनलोड कर सकते हैं। मैं सोचता हूँ ये आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं बीएमएस की क्या Cutoff रह सकती है इन कोर्सेज के लिए, सॉरी इन कैटेगरीज के लिए। तो मैं आपको बता दूं कि जो डबल ए ट्रिपल सी द्वारा Counselling करवाई जाती है उसमें दो प्रकार की कॉलेजें होती हैं। एक होती है ऑल इंडिया government कोटा की college, all India government college, और एक होती है एडेड कॉलेज। एडेड कॉलेज होती हैं वो government अंडरटेकिंग होती हैं, लेकिन इनमें फर्क कुछ भी नहीं होता है। जो ए आई क्यू जी यानी कि government की जो कॉलेजें हैं वैसे ही ये कॉलेज भी हैं आयुर्वेद, होम्योपैथिक सभी के लिए। तो इसमें कोई ऐसा ज्यादा डिफरेंस नहीं है कि ये कॉलेज खराब है, ये कॉलेज अच्छा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये दोनों सिमिलर ही कॉलेज हैं। तो इसमें हम बात करें, सबसे पहले ऑल इंडिया government कोटा की बात कर लेते हैं। तो यूआर कैटेगरी की 485 Cutoff रह सकती है। ये मैं आपको जो Cutoff बता रहा हूं ये all india quota की लास्ट राउंड की Cutoff बता रहा हूं यहाँ पर। इसके बाद में इससे जो पहले राउंड होते हैं, first round, second round, mop up round, इनकी Cutoff तो ज्यादा जाती है, लेकिन ये लास्ट राउंड जो stray vacancy round होता है उसकी Cutoff यूआर कैटेगरी की 485 जा सकती है ये Cutoff. बात करें हम ईडब्ल्यूएस की Cutoff की, तो ईडब्ल्यूएस की जो Cutoff है 480 Cutoff जा सकती है ईडब्ल्यूएस की, और ओबीसी की भी 480 Cutoff जा सकती है यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी की। एससी कैटेगरी की बात करें ऑल इंडिया government कोटा के लिए तो 335 Cutoff जा सकती है और एसटी कैटेगरी की 240 Cutoff जा सकती है आयुर्वेदा course यानी बीएमएस के लिए। अब बात करें हम एडेड की, जो government एडेड कोटा होता है 480 Cutoff जा सकती है यूआर कैटेगरी की, ईडब्ल्यूएस की 475, ओबीसी 475, एससी कैटेगरी की 330 Cutoff जा सकती है, एसटी कैटेगरी की 130 Cutoff जा सकती है यहां पर बीएमएस के लिए। तो ये मैंने आपको बीएमएस के लिए Cutoff बताई है। अब आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट में इसी course के लिए BHU और एनआईए जयपुर के लिए, यानी कि BHU और एनआईए जयपुर में क्या Cutoff रह सकती है बीएमएस course के लिए। तो मैं आपको बताऊं, BHU की बात करें यहां पर यूआर कैटेगरी में 590 Cutoff रह सकती है, यूआर कैटेगरी में 590 कट ऑफ़ रह सकती है। ये दो तीन सालों से इतनी ही कट ऑफ़ रहती आई है BHU की। और एनआईए जयपुर की यूआर कैटेगरी की बात करें तो 585 ये भी दो तीन सालों से यही कट ऑफ़ रहती आई है BHU की और एनआईए जयपुर की बीएमएस course के लिए। ईडब्ल्यूएस की BHU के लिए 585 रह सकती है और एनआईए जयपुर के लिए 580 कट ऑफ़ रह सकती है यहाँ पर। अगर हम बात करें ओबीसी कैटेगरी की तो 585 यहाँ ओबीसी कैटेगरी की कट ऑफ़ रह सकती है और 580 रह सकती है एनआईए जयपुर ओबीसी कैटेगरी की बीएमएस course के लिए। अभी बात करें एससी कैटेगरी की तो 430 कट ऑफ़ रह सकती है BHU के लिए और एनआईए जयपुर के लिए 425 कट ऑफ़ रह सकती है यहाँ पर। एसटी कैटेगरी के लिए 415 कट ऑफ़ रह सकती है BHU के लिए और एसटी कैटेगरी एनआईए जयपुर के लिए 410 कट ऑफ़ रह सकती है। ध्यान रहे यहाँ पर सिर्फ़ जो एनआईए जयपुर है और BHU है, इसमें फाइव मार्क्स का फ़र्क पड़ता है, यानी कि BHU से फाइव मार्क्स एनआईए डाउन रहता है। बाकी कट ऑफ़ दोनों की ही काफ़ी ज़्यादा कट ऑफ़ जाती है यहाँ पर। अब हम बात कर लेते हैं आगे bhms course के बारे में। तो bhms course के बारे में बात करें तो bhms के लिए मैं आपको बताऊँ, इसमें bhms course के लिए कैटेगरी वाइज कट ऑफ़ अगर हम देखते हैं यहाँ पर तो ऑल इंडिया government के लिए यूआर कैटेगरी 345 यूआर कैटेगरी 345 कट ऑफ़ रह सकती है। ईडब्ल्यूएस भी 345 रह सकती है, ओबीसी 330 रह सकती है, एससी कैटेगरी 215 रह सकती है और एसटी 120 कट ऑफ़ रह सकती है bhms course के लिए, यानी होम्योपैथिक course के लिए। अभी होम्योपैथिक course में all India government aided quota की बात करें तो ये 340 कट ऑफ़ रह सकती है 315 ईडब्ल्यूएस की 320 ओबीसी की, एससी कैटेगरी 120 और एसटी कैटेगरी 110 कट ऑफ़ रह सकती है bhms course के लिए ऑल इंडिया government कोटा की और ऑल इंडिया एडेड कोटा की। तो ये कट ऑफ़ मैंने आपको बताई है। अब बात कर लेते हैं हम सीधा और यूनानी कोर्सेज के बारे में, जो BUMS है और bsms है। bsms course तमिलनाडु में चलाया जाता है। तो बात करें BUMS की तो BUMS यूनानी course के लिए यूआर कैटेगरी 310 कट ऑफ़ रह सकती है, ईडब्ल्यूएस की भी यही रह सकती है, ओबीसी की 290 रह सकती है, एससी की 100 रह सकती है और एसटी की 95 यानी क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी BUMS मिल जाता है एसटी कैटेगरी को। अब बात करें bsms की तो 365 पर bsms course यूआर कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस 365, ओबीसी 315, एससी 175 और एसटी 130 मार्क्स पर ये कॉलेज मिल सकते हैं BUMS और bsms के कॉलेज। तो ये मैंने आपको कैटेगरी वाइज कट ऑफ़ बता दी है यहाँ पर।
आयुर्वेदा course के लिए, यूनानी course के लिए, सीधा course के लिए और होम्योपैथिक course के लिए। अब इसमें mbbs नहीं मिलने की कंडीशन में bds course करें या फिर हम आयुर्वेद course करें या होम्योपैथिक course करें या फिर वेटनरी course करें, कौन सा course अच्छा है, बीएससी नर्सिंग करें, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो जल्द ही लेकर के आने वाला हूं, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट को इस बात का कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा इनमें से course अच्छा है। तो मैं हर एक course के बारे में मेरिट डीमेरिट बताऊंगा और सभी कोर्सेज के बारे में आपको बताऊंगा कि आपको इनमें से कौन सा course चुनना चाहिए, कौन सा बेटर है, कौन से course में क्या फायदा है, कौन से course में क्या नुकसान है। तो अभी जो मैंने आपको जानकारी दी है ayush course के बारे में जानकारी दी है। नेक्स्ट वीडियो में आपसे एक नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। लेकिन विदा लेने से पहले आपसे ये बता देता हूं कि आप अगर Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेकर के आते रहते हैं, Cutoff रिलेटेड वीडियो लेके आते रहते हैं, Counselling रिलेटेड लेके आते रहते हैं, नीट के अपडेट्स के बारे में वीडियो लेके आते रहते हैं। तो ये चैनल आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन अवश्य करें और बेल आइकॉन में ऑल नोटिफिकेशन जरूर आप ऑन करके रखें, ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं आप तक पहुंच सके। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक व शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट को इसके बारे में मालूम हो सके। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तो आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।